नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। तो कंप्यूटर का इससे पहले हम आपको 200 क्वेश्चन करवा चुके हैं। आज हम आपको 40 क्वेश्चन और आगे करवाने वाले हैं। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन को। हमारा क्वेश्चन कह रहा है, मॉडेम का पूरा नाम क्या है? प्रत्येक क्वेश्चन को लिए के लिए आपको 10 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। 10 सेकंड में आंसर बताने का प्रयास करें। मॉडेम का पूरा नाम क्या है? तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें जो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ईमेल का पूरा नाम क्या है? ईमेल का पूरा नाम क्या है? आपको इसका पूरा नाम बताना है। तो ईमेल का जो पूरा नाम है उसे हम क्या कहते हैं? Electronic mail. ईमेल का पूरा नाम क्या है? Electronic mail. अगला क्वेश्चन कह रहा है, इंटरनेट का पूरा नाम क्या है? इंटरनेट का पूरा नाम क्या है? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इंटरनेट का जो पूरा नाम है वो क्या है? International network. Option number A सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जैसे ये एंड एपॉक्स सूचना राजपथ एंड एपॉक्स किसे कहते हैं? तो ये किसे कहते हैं? दो दो सौ चार में हमारा कौन सा आंसर सही होगा? तो इंटरनेट को कहते हैं। इसे किसे कहते हैं? इंटरनेट को। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ईमेल के जन्मदाता किसे माना जाता है? ईमेल के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा रे टॉमलिंसन को। ईमेल के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो रे टॉमलिंसन को माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, डब्लू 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 के आविष्कारक कौन है? डब्लू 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 के आविष्कारक कौन है? तो इसमें जो आंसर हो जाएगा Tim Berners Lee, option number C सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है तो क्या है? इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, T C P oblique I P. अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे लोकप्रिय इंटरनेट गतिविधि है। सबसे लोकप्रिय इंटरनेट गतिविधियां हैं, तो कौन सी गतिविधि है? इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? संप्रेषण। संप्रेषण यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, वेब पेज को रीलोड करने हेतु कौन सा बटन दबाए जाते हैं?
वेब पेज को रीलोड करने हेतु कौन सा बटन दबाए जाते हैं? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा रिफ्रेश, रिफ्रेश बटन को हम दबाते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ईमेल लिखना किसके समान है? ईमेल लिखना किसके समान है? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ईमेल जो होता है वो पत्र लिखने के समान है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 211 कह रहा है कि मोशन पिक्चर क्लिपों को बदलने हेतु किस प्रकार का सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? मोशन पिक्चर क्लिपों को बदलने के लिए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन हो जाएगा वीडियो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल का भाग नहीं है? ईमेल का भाग कौन सा नहीं है, ये चीज़ आपको बताना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा option number B, option number B जो है ये सिंबल ईमेल में नहीं लगता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 213 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? निम्नलिखित में से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो यहाँ पर जो आंसर सही हो जाएगा याहू, हॉटमेल और रेडिफ मेल, यहाँ पर सभी हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 214 कह रहा है सॉफ्टवेयर और कमांडो और ऑप्शनों की सूचियाँ होती हैं। सॉफ्टवेयर में कमांडो और ऑप्शनों की सूचियाँ होती हैं, तो कैसी सूचियाँ होती हैं? 214 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा 214 में? तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, टूल बार। टूल बार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है एम एस ऑफिस 200 को किस कंपनी ने बनाया? सॉरी दोस्तों, एम एस ऑफिस 2000 को किस कंपनी ने बनाया? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन हैं?
माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन हैं? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी। देखिए पॉल एलन और बिल गेट दोनों हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम हो गई है, सी ए और बी ऑप्शन दोनों सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण किसे ने किया? विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया, तो विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण कहाँ पर किया गया, किसके द्वारा किया गया, आपको ये बताना है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा आईबीएम के द्वारा। विंडोज सॉफ्टवेयर का जो निर्माण किया गया है आईबीएम के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है एस एस विंडोज किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? एस एस विंडोज किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा G U I, G U I software है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है विंडोज 98 का विकास कब हुआ था? विंडोज 98 का आविष्कार कब हुआ था, अर्थात इसका विकास कब हुआ था? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठानबे में। विंडोज 98 का आविष्कार कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अट्ठानबे में। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है चिकित्सा शास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो जो चिकित्सा शास्त्र के जनक हैं वो हिप्पोक्रेटस हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत में इंटरनेट उपभोक्ता का सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? भारत में इंटरनेट उपभोक्ता की सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में है? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश कौन सा है? विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश कौन सा है? तो 222 में आंसर क्या हो जाएगा? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है फेसबुक का सबसे अधिक यूजर किस देश के हैं? फेसबुक का सबसे अधिक यूजर किस देश के हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका में फेसबुक के यूजर सबसे ज़्यादा हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कीबोर्ड को हिंदी में क्या कहा जाता है?
कीबोर्ड को Hindi में क्या कहा जाता है? तो कुंजी पटल कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, ट्विटर के सबसे अधिक यूजर किस देश में हैं? ट्विटर के सबसे अधिक यूजर किस देश में हैं? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा टर्की। टर्की में ट्विटर के सबसे अधिक यूजर्स हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निम्न में से किसका संबंध कंप्यूटर के प्रोसेसर से नहीं है? कंप्यूटर के प्रोसेसर से किसका संबंध नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा एंड्रॉयड। एंड्रॉयड से संबंधित नहीं है। प्रोसेसर का, कंप्यूटर के प्रोसेसर का संबंध एंड्रॉयड से नहीं, आई सेवन से, डुअल कोर से और सेलरों से है। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या किसके नाम से जाने जाते हैं? स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या किसके नाम से जाने जाते हैं? तो इसका आंसर आपको बताना है। 227 में इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। स्क्रीन रेसोल्यूशन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण गंगोत्री स्थित है। दक्षिण गंगोत्री स्थित है। 228 में आंसर क्या होगा? तो जो दक्षिण गंगोत्री है ये अंटार्कटिका में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, टेक्स्ट में आपकी पोजीशन कौन दिखाता है? टेक्स्ट में आपकी पोजीशन कौन दिखाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कर्सर। कर्सर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह निम्न में से कौन सा है? वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह निम्न में से कौन सा है? तो इसका आंसर क्या होगा 230 में? तो वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह किसमें यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सेल रेंज। सेल रेंज यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा?
स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? तो 231 में जो आंसर हो जाएगा रूट डायरेक्टरी, रूट डायरेक्टरी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सिलेक्ट किए जाते हैं? प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सिलेक्ट किए जाते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? फाइल। फाइल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किए जाते हैं? तो फाइल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किए जाते हैं? कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किए जाते हैं? तो 233 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, फाइल। 233 कह रहा है, 233 में सॉरी दोस्तों फाइल नहीं होगा, एडिट होगा। एडिट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किए जाते हैं? तो एडिट मेनू सेलेक्ट किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को कौन डिस्प्ले करता है? एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को कौन डिस्प्ले करता है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो तैंतीस में जो दो सौ चौंतीस में जो हमारा आंसर हो जाएगा फार्मूला बार, फार्मूला बार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कम्यूट कंप्यूटर में संचित फाइलों के समूह को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर में संचित फाइलों के समूह को क्या कहा जाता है? तो 235 में जो आंसर हो जाएगा डायरेक्टरी, डायरेक्टरी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी डाटाबेस के डाटा फाइलों की सूची को क्या कहा जाता है? तो उसे हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा डाटा डिक्शनरी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है एम एस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? एम एस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सैंतीस में उसे हम स्पेल चेक कहते हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है सारे वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? सारे वर्ड डॉक्यूमेंट्स का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? तो इसका आंसर क्या होगा दो सौ अड़तीस में? तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डोएक। डोएक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी कॉलम में टेक्स्ट प्रायः ऑनलाइन होते हैं।
अलाइन, दोस्तों यहाँ पर अलाइन लिखा है, किसी कॉलम में टेक्स्ट प्राय अलाइन होते हैं तो कैसे अलाइन होते हैं? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा लेफ्ट, लेफ्ट यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, और दोस्तों जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, क्या चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मालूम है कि कि यूपीपीसीएल का अगर तैयारी कर रहे हैं तो कंप्यूटर में पास होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कंप्यूटर के बिना सब कुछ अधूरा है। इसलिए अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम टोटल आपको पाँच हज़ार क्वेश्चन करवाने वाले हैं और ये श्योर है कि पाँच हज़ार क्वेश्चन में आपका अस्सी परसेंट आपका फंस जाएगा और केवल आपको ज़्यादा नहीं बीस ही क्वेश्चन सही करना है। तो यहाँ पर आपका अस्सी परसेंट हम फंसा देंगे। तो जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये क्लास आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर 240 कह रहा है, एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से चार्ट बनाए जाते हैं? एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से चार्ट बनाए जाते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा 240 में? तो जो यहाँ पर आंसर हो जाएगा चार्ट ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, अर्थात क्या हो जाएगा? चार्ट विज़ार्ड यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ ये सेशन हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले सेशन में कल पुनः इसी टाइम मिलेंगे। नमस्कार।